तो चलिए आगे बढ़ते हैं हमारे आज के दिन के इस दूसरे वीडियो की तरफ। तो देखिए जो भी स्टॉक्स है उनके बारे में डिस्कशन करने से पहले आई थिंक आपको पता होगा, लेकिन फिर भी बस एक इन्फॉर्मेशन के लिए आपको बता देता हूँ कि नवंबर 15 को, मतलब अभी जो ये फ्राइडे आने वाला है उस दिन हमारा मार्केट बंद रहने वाला है। सैटरडे संडे तो मार्केट बंद ही होता है, मतलब अभी कंटिन्यू तीन दिन आपको मार्केट का कोई भी एक्टिविटी नजर नहीं आएगा। उसके बाद बीस तारीख को भी मार्केट बंद रहने वाला है। ये शायद से बहुत कम लोगों को पता होगा, बिकॉज महाराष्ट्र का जो इलेक्शन होने वाला है उसके चलते B S E, N S E दोनों बंद रहने वाले हैं। तो उस दिन भी मार्केट में ना कोई इक्विटी में बाइंग सेलिंग होगी, ना आप ट्रेडिंग भी कर सकते हो। तो याद रखना 15 नवंबर और 20 नवंबर दोनों को मार्केट बंद रहने वाला है। तो अभी आगे बढ़ते हैं और बात कर लेते हैं बाजार के उन अलग अलग शेयर्स के बारे में जिनके बारे में यहाँ पर हमको उनका डिस्कशन करना है। पहला स्टॉक है दोस्तों RATTANINDIA ENTERPRISES लिमिटेड। इसका एनएसई का सिंबल भी यहाँ पर आप देख सकते हो। तिरसठ रुपए के आसपास की क्लोजिंग है, साढ़े सात से लेकर आठ परसेंट का जबरदस्त क्रैश इस स्टॉक में आज के दिन यहाँ पर हमको देखने को मिल चुका है। इसके क्वार्टर के नंबर एक्चुअली बहुत ज़्यादा खराब आते हुए आपको नजर आएंगे। आजकल बहुत सारे कंपनी के नंबर जितनी उम्मीद की जा रही थी उतने अच्छे नहीं आ रहे थे, लेकिन इस कंपनी के नंबर हद से भी ज़्यादा खराब आते हुए आपको नजर आएंगे, जिसके ऊपर ऑब्वियसली बात है मैं आऊंगा जरूर। अभी इसका अगर आप पैटर्न देखोगे, जितना एनएसई का पैटर्न है उतना, तो देखिए यहाँ पर हमने डिस्कशन स्टॉक के बारे में पहले भी किया था कि ये वाला जो इसका ट्रेंड लाइन था, इसने क्या किया था, इसने टेक्निकल लेवल पे इसका एक पर्टिकुलरली ब्रेकआउट दिया था। ब्रेकआउट के बाद रिटेस्टिंग करके ऊपर की तरफ निकल गया था। तो एक्चुअली देखा जाए तो अभी भी ये वाला स्टॉक एक बाय ऑन डिप का स्ट्रक्चर टेक्निकली मेंटेन कर रहा है, ठीक है। टेक्निकली स्टॉक में कोई भी इशू आपको नजर नहीं आएगा और नीचे की तरफ कहीं ना कहीं राउंड नंबर पचास रुपए के आसपास भी इस स्टॉक की गिरावट कंटिन्यू रह सकती है, क्योंकि ऊपर की तरफ का जो इसका टॉप था, रेजिस्टेंस था, उसी लेवल पे दोस्तों अभी ये वाला स्टॉक यहाँ पर खड़ा है, जो लगभग बासठ तिरसठ रुपए के आसपास का लेवल नजर आएगा। तो अभी जिस लेवल पे स्टॉक खड़ा है वो भी ऑब्वियसली बात है काफी स्ट्रॉन्ग सपोर्ट जोन है, लेकिन मार्केट कंडीशन खराब है। In between technical bounce market में भी आ सकता है, थोड़ी बहुत तेजी आ भी सकती है, लेकिन पैटर्न अभी मार्केट का सेल ऑन राइस का जो बना हुआ है उसके चलते ये वाला स्टॉक का यहाँ पर टिकना काफी मुश्किल है। तो पचास रुपए के आसपास ये स्टॉक का आने का संभावना यहाँ से काफी ज्यादा है। इस बात को आप ध्यान में रखें अगर आप में से कोई स्टॉक में बाइंग करने का विचार कर रहा है तो। अब देखिए इस कंपनी के क्वार्टर के नंबर की बात करूं, पिछले क्वार्टर में कंपनी का प्रॉफिट था आठ सौ इक्यावन करोड़ का, जो बहुत ही बड़ा प्रॉफिट था कंपेयर टू प्रीवियस क्वार्टर। लेकिन अभी देखो क्या हुआ, अभी कंपनी का प्रॉफिट सीधा दो सौ चालीस करोड़ के भी नीचे आ गया। मतलब तीन महीने में कंपनी का प्रॉफिट ने भारी भरकम नुकसान आपको नजर आएगा। इतना ही नहीं, पिछले साल सितंबर के क्वार्टर में कंपनी का प्रॉफिट एक सौ चालीस करोड़ का था और वहां से भी कंपनी का अभी दो सौ बयालीस करोड़ के आसपास का नुकसान नजर आएगा। मतलब तीन महीना हो या एक साल हो, कंपनी के क्वार्टर के नतीजे काफ़ी खराब है, प्लस मार्केट कंडीशन खराब होने की वजह से स्टॉक में उसका भारी भरकम नेगेटिव इंपैक्ट हमको देखने को मिल रहा है।
आगे बढ़ते हैं दूसरे स्टॉक की तरफ। दूसरा स्टॉक दोस्तों G R S C garden reach ship builder engineers limited की दोस्तों बात करेंगे। देखिए ये वाला स्टॉक तो हमने वन एटी फाइव रुपीज़ के आसपास पकड़ के दिया था, जो पुराने व्यूअर सब्सक्राइबर से उनको पता है, और वहाँ से काफ़ी ज़बरदस्त टाइप की ग्रोथ इस स्टॉक में हमको देखने को मिली। लेकिन जब ये वाला पैटर्न इस स्टॉक में बन रहा था, मैंने आपको अलर्ट भी किया था, वीडियोस को एकदम ध्यान से आपने ऑब्जर्व किया होगा, तो मैंने बहुत सारे स्टॉक के एग्जाम्पल भी आपको देखे रखे थे कि वर्टिकल रैली जब जब चलेगी मज़ा भरपूर आएगा, आप एकदम हवा में उड़ोगे। लेकिन वर्टिकल रैली का टॉप किधर बनेगा दुनिया का कोई भी इंसान आपको बता नहीं सकता। लेकिन जब बनेगा और वहां से जब स्टॉक का गिरना शुरू हो जाएगा, स्टॉक में क्या होने का चांस ज़्यादा है, चालीस से लेकर साठ परसेंट की गिरावट होने का चांसेस काफ़ी ज़्यादा होता है। और अगर इतनी बड़ी गिरावट नहीं आई तो अगले दो तीन साल के लिए स्टॉक पूरा का पूरा डेड बन जाएगा, मतलब एक साइडवेज पैटर्न में चला जाएगा, जैसे एस आर एफ का स्टॉक अभी आपको देखने को मिल रहा है। और बहुत सालों पहले रिलायंस इंडस्ट्रीज और परसिस्टेंट का स्टॉक में आपको तीन चार साल का साइडवेज पैटर्न देखने को मिला था। तो इस स्टॉक में आप देख सकते हो वही हुआ जो मैक्सिमम वर्टिकल रैली के केस में होता है। स्टॉक में जो चालीस साठ परसेंट की गिरावट आनी चाहिए थी वही स्टॉक में अभी आती हुई आपको देखने को मिल रही है, क्योंकि अगर आप टॉप से लेके अब तक का इसका मोमेंटम देखोगे तो लगभग पचास परसेंट की डिस्काउंट रेट में दोस्तों ये वाला स्टॉक अभी आपको यहाँ पर नजर आ रहा है। लेकिन पैटर्न वाइज यहाँ से भी गिरावट और भी कंटिन्यू हो सकती है, ये भी हमको समझ में आ रहा है। अभी एक साल का पैटर्न के ऊपर यहाँ पर अगर आप देखोगे तो यहाँ पर भी एक सपोर्ट था सोलह सौ चवालीस का, वो तो इसने तोड़ दिया, उसके भी नीचे आ चुका है। तो टेक्निकल पैरामीटर पे चौदह सौ पच्चीस रुपए का एक सपोर्ट था, हालांकि ये भी अब टूट चुका है। तो मतलब स्टॉक अभी बहुत ज़्यादा वीक हो चुका है, बहुत ज़्यादा कमजोर हो चुका है, क्योंकि चौदह सौ पच्चीस का एक क्रिटिकल सपोर्ट जो स्टॉक का बहुत साल पहले एक रेजिस्टेंस था या बहुत महीने पहले एक रेजिस्टेंस था, इसको ब्रेक किया। यहाँ पर आप देख सकते हो सपोर्ट लेने का काम इसने किया था, लेकिन अभी इसके भी नीचे की तरफ स्टॉक फिसल चुका है, मतलब स्टॉक में वीकनेस यहाँ से भी बढ़ सकती है। बारह सौ से लेके एक हज़ार एक सौ पचास के आसपास भी ये स्टॉक यहाँ से जाता हुआ नजर आ सकता है। हालांकि मैं अपना एक पर्सनल व्यू यहाँ पर दे रहा हूँ, मैं किसी को फोर्स नहीं कर रहा हूँ बाइंग और सेलिंग का। और मैं हमेशा आपको बोलते आ रहा हूँ कि अगर कोई भी अच्छे कंपनी का स्टॉक मोर देन थर्टी परसेंट की गिरावट आपको दिखा दे तो वो बाय ऑन डिप का एक चांस होता है as a long term investment. लेकिन वर्टिकल रैली के बाद चालीस परसेंट से ज़्यादा की गिरावट किसी भी स्टॉक में आपको देखने को मिले, वो भी एक गोल्डन अपॉर्चुनिटी होती है जो स्टॉक में अभी आपको देखने को मिल रही है। बस अगले दो तीन साल बहुत बड़ी एक्सपेक्टेशन रिटर्न की मत रखना, थोड़े बहुत रिटर्न मिल जाएंगे, लेकिन गेम लॉन्ग टर्म का है, एट टू टेन इयर्स का प्लान कर रहे हो स्टॉक के ऊपर चाहे तो फोकस कर सकते हो। नेक्स्ट अगर दोस्तों Techno Electric and Engineering Company Limited चौदह सौ बारह के आसपास की क्लोजिंग, नौ परसेंट का क्रैश आज के दिन आपको नजर आएगा। इसके बारे में अगर मैं कुछ खबर की बात करूं, कोई भी खबर स्टॉक के बारे में अभी एक्टिव आपको नजर नहीं आएगी, मतलब स्टॉक में टेक्निकल पैरामीटर पे ही एक अच्छा खासा फॉल हमको आज के दिन देखने को मिला है। तो अगर इस फॉल को थोड़ा स्टडी करें तो यहाँ पर कुछ चीजें हमको समझ में क्लियर कट आ रही है कि स्टॉक देखिए राउंडिंग बॉटम की तरह एक राउंडिंग टॉप होता है, वो ये बनाने का ट्राई कर रहा है। अभी इसका सबसे पहले लॉन्ग टर्म का पैटर्न को अगर ऑब्जर्व करोगे तो यहाँ पर भी आपको दिख जाएगा, इसमें भी एक वर्टिकल रैली का मोमेंटम हुआ था जो अभी टॉप बनाकर नीचे की तरफ आने का काम कर रहा है।
और यहाँ पर सबसे बड़ी बात आपको ये समझनी पड़ेगी, इसका एक साल के पैटर्न के ऊपर आप जाओगे तो एक साल के पैटर्न में ऑब्जर्व करो, यहाँ पे स्टॉक क्या कर रहा था, लगातार सपोर्ट ले रहा था और अभी स्टॉक क्या हो गया, सपोर्ट के नीचे आ गया। मतलब क्या, गरीबी में आटा गिला, ये जो कहावत होती है ना इस स्टॉक के ऊपर सूट होती है। मार्केट कंडीशन पहले से खराब है, स्टॉक ने अपना इंपॉर्टेंट सपोर्ट टॉप पे वर्टिकल रैली के बाद टॉप जो बना था उस टॉप पे सपोर्ट बनाया था वो भी अब तोड़ दिया। मतलब स्टॉक में यहाँ से भी एक भारी भरकम वीकनेस का सामना हमको करना पड़ सकता है। चौदह सौ चालीस, चौदह सौ पचास का ये लेवल था जो स्टॉक ने डबल बॉटम बनाकर एक बनाया था, लेकिन अभी उसके भी नीचे स्टॉक आ चुका है। मतलब स्टॉक में यहाँ से भी एक बड़ी सेलिंग की पूरी पूरी संभावना है और स्टॉक नीचे की तरफ बारह सौ रुपये से लेके एक हज़ार पचास के बीच में अगले कुछ महीनों में जाता हुआ अगर आपको दिख जाए, बिल्कुल भी हैरान मत होना। यहाँ से कोई भी बाउंस अगर स्टॉक में आया उसके ऊपर आप इजीली बिलीव नहीं कर सकते। तो दोस्तों ये तो पहले कुछ शेयर्स बचे हुए जो शेयर्स है उनको भी देख लेते हैं, लेकिन आगे बढ़ने से पहले एक रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को लाइक भी कर देना और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ व्हाट्सअप फेसबुक के ऊपर शेयर भी कर देना। पहली बार चैनल पे आ चुके हो तो SBIRE भी कर देना और इनमें से किसी भी शेयर के बारे में आपको अपना कुछ व्यू शेयर करना है तो कमेंट सेक्शन आप सबके लिए ओपन है, आप चाहे तो कमेंट भी कर सकते हो। और हमारा सेकंड यूट्यूब चैनल SBIRE नहीं किया तो प्लीज़ वो भी कर देना। सेकंड यूट्यूब चैनल का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और कमेंट सेक्शन में आपको मिल जाएगा। आगे बढ़ते अभी नेक्स्ट स्टॉक की तरफ। नेक्स्ट स्टॉक दोस्तों IRFC Indian Railway Finance Corporation Limited. एक बात आप समझ जाओ, ये स्टॉक आपके पास है नहीं है मुझे नहीं पता, ना ही मैं फोर्स कर रहा हूँ, लेकिन एक सिंपल सा थिंकिंग है, आप खुद अपना दिमाग लगाओ कि रेलवे का एक रुपये का भी काम नहीं होने वाला इनके फाइनेंसिंग के बिना, तो ये रेलवे का फाइनेंसिंग आर्म है। और आपको क्या सच में लगता है रेलवे का ग्रोथ यहाँ से नहीं होगा? ये सवाल आप मुझसे मत पूछो, किसी से भी मत पूछो, कहीं पर भी जाकर मत पूछो, ये सवाल आप खुद से पूछो, इसका आंसर आपको क्या लगता है। क्योंकि देखिए मेरे हिसाब से तो रेलवे इंडस्ट्री का ग्रोथ तो अभी बहुत बाकी है। हमारे देश अभी भी कंपेयर टू अदर जो एक डेवलप्ड कंट्री है, डेवलपिंग कंट्री का तो सवाल नहीं होता। अगर हमको आगे बढ़ना है तो डेवलप्ड कंट्री का एग्जाम्पल हमको हमारे सामने रखना पड़ेगा। कब तक हम अपने आप को पाकिस्तान या बहुत सारे अलग अलग जो देश है उनसे कंपेयर करते रहेंगे? तो हमको हमारा कंपेरिजन करना है चाइना से, अमेरिका से, जापान से, तो रेलवे तो हमारा कोसों दूर है, तो ये बात आप ध्यान में रखना, ठीक है। तो हमारी अभी भी इंफ्रा की बात करें रेलवे की, वो बहुत बड़ी ग्रोथ स्टोरी अभी भी अनफोल्ड होना बाकी है। तो यहाँ से एक सिंपल सी बात है, रेलवे का फाइनेंसिंग हम कौन है, IRFC. इट मीन्स क्या, रेलवे का ग्रोथ यानी इस स्टॉक का ग्रोथ भी लॉन्ग टर्म में होना ही होना है। ये बात यहाँ से एक सिंपल वे से हमको समझ में आती है। इसका मतलब क्या, इसका मतलब गिरावट में खुशी मनाओ, जो चांसेस मिल रहे हैं उसका फायदा उठाओ। अभी देखिए ये वाला स्टॉक जब से मार्केट में आ चुका है तब से लेके बहुत समय तक बहुत लोगों को एंट्री करने का मौका दिया था। हमने खुद ने ये वाला स्टॉक थर्टी रुपीज के नीचे कई बार देखा था, वहां पर भी किसी को फोर्स नहीं किया था कि खरीदो ना खरीदो। वही बात बोला था, दिमाग लगाओ, गेम लॉन्ग टर्म का है। जिनको समझ में आया, जिन्होंने खुद की स्टडी रिसर्च की, स्टॉक में निवेश किया, जबरदस्त मुनाफा काफी कम टाइम में लोगों का बन गया। और भी गिर रहा है तो लोग क्या करेंगे, गाली देना स्टार्ट करेंगे। क्यों? क्योंकि स्टॉक नहीं भाग रहा है। अरे कैसे भागेगा, पच्चीस रुपए का स्टॉक दो सौ रुपए तक चला गया था, दो सौ रुपए के ऊपर तक चला गया था।
इतने कम टाइम में, तो मल्टीबैगर मूव तो स्टॉक ने दे दिया, तो इतना बड़ी रैली होने के बाद थोड़ा टाइम तो स्टॉक रुकेगा, वही हो रहा है। तो मार्केट कंडीशन खराब रहने दो या अच्छी रहने दो, जब अच्छा स्टॉक अच्छे प्राइस पे मिलता है उसको रिस्पेक्ट करना भी आपको आना चाहिए। देखिए लास्ट टाइम हमारा बात हुआ था स्टॉक गिर गिर के 140 या 130 रुपए तक आ सकता है, और ये वाला बात मैंने 180 170 के आसपास से किया था और इसके पीछे का लॉजिक भी मैंने आपको समझाया था। यहाँ पर देखिए स्टॉक में एक वर्टिकल रैली हुआ था और उस वर्टिकल रैली का जब गिरावट आया था स्टॉक ने इसी के करीब बॉटम बना के एक तेज दिखा दी थी। तो अगर स्टॉक में कोई भी बहुत बड़ी गिरावट आती है, मार्केट की गिरावट कंटिन्यू रहती है, तो स्टॉक यहाँ तक आ सकता है। यही हमारा एक पर्टिकुलर बात हुआ था। लेकिन यहाँ पर आने का मतलब ये नहीं कि ये पर्टिकुलर बॉटम बन गया, बिल्कुल नहीं, ये एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट की तरह काम करेगा और इसको भी तोड़ दिया तो नीचे की तरफ 120 110 रुपए के आसपास भी स्टॉक फिसलने को टाइम नहीं लेगा। लेकिन 150 रुपए के नीचे IRFC जैसा स्टॉक अगर आपको मिल रहा है तो ऑब्वियस सी बात है ये लॉन्ग टर्म निवेशक को मिल रहा एक बहुत ही सुनहरा मौका है, ऐसा एटलीस्ट मुझे लगता है। आगे बढ़ते दोस्तों नेक्स्ट एंड अगले स्टॉक की तरफ जिसका नाम है OlectraGreentech limited. Electric vehicles में अगर मैं बसेस कैटेगरी की बात करूं तो डेफिनेटली एक तगड़ा market share electric vehicle buses category का इस कंपनी के पास है। अपना एक ब्रांड इन्होंने क्रिएट कर लिया है और मेरे हिसाब से बहुत सारे अलग अलग स्टेट्स में इस बसेस का अगर आप सर्विस देखो वो भी काफ़ी बढ़िया आपको देखने को मिलेगा। तो brand value and market value की बात करें कंपनी का काफ़ी बढ़िया आपको नजर आएगा। तो मार्केट की खराब कंडीशन इट मीन्स क्या, अच्छे स्टॉक को पकड़ने का मौका, और ये भी एक अच्छा और एक फ्यूचरिस्टिक आप बोल सकते हो गेम वाला स्टॉक नजर आएगा, क्योंकि बसेस कैटेगरी में इलेक्ट्रिक व्हीकल्स का सप्लाई करने में ये कंपनी का एक बहुत ही बढ़िया मार्केट शेयर अभी बन चुका है। 1425 के करीब का क्लोज है, 6% के आसपास का क्रैश हो चुका है। और देखिए ये भी वर्टिकल वे में ऊपर की तरफ भागा था और इसका पैटर्न हमने पहले भी कई बार देखा है कि देखिए हिस्टोरिकली भी इसका पैटर्न देखोगे बड़ी रैली के बाद बड़ी गिरावट आना कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। ये स्टॉक में पहले भी हुआ है, आज भी हो रहा है और हो सकता है भविष्य में भी ऐसा बहुत बार होता हुआ नजर आए। लेकिन कुछ लोग क्या करते हैं कि एक बार हुआ बार बार थोड़ी होगा। तो मैं कहा कह रहा हूँ कि बार बार होगा, मैं आपको यही बता रहा हूँ कि पॉसिबिलिटीज की काफ़ी ज़्यादा है। तो जो चार्ट का एनालिसिस होता है, चार्ट का स्टडी होता है, इसको ही स्टडी कहते हैं। आपको देखना पड़ेगा पैटर्न के आपको क्या बता रहा है, लॉन्ग टर्म का पैटर्न आपको क्या समझा रहा है। और इतने सारे आपको प्रूफ सामने दिख रहे हैं कि पैटर्न में वॉलेटिलिटी स्टॉक में नजर आ रही है लॉन्ग टर्म में, मतलब तेजी के बाद बड़ी गिरावट के लिए आपको मेंटली प्रिपेयर रहना चाहिए। नहीं गिरा साइडवेज पैटर्न बनाकर टाइम वेस्ट करेक्शन दिया तो भी चलेगा, लेकिन गिरावट का चांस ज्यादा है ये दिख रहा है तो वो एटलीस्ट आपको एक्सेप्ट करने आना चाहिए। अभी इसका 5 साल का पैटर्न अगर आप देखोगे तो 5 साल के पैटर्न में ये वाला हाई पॉइंट आपको दिख रहा होगा कितने का है, तेरह सौ सत्तर रुपए के आसपास का, ठीक है। अगर मैं यहाँ से एक स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करूँ तो आप देख सकते हो स्टॉक अभी कहीं ना कहीं उसी लेवल के आसपास अपना एक सपोर्ट लेने का काम कर सकता है। मान लो मार्केट की कंडीशन यहाँ से और भी खराब हो जाती है जो मेरे हिसाब से होगी, तो हो सकता है ये वाला स्टॉक आपको और भी लोअर लेवल्स लगभग एक हज़ार रुपये से लेके 1200 का भाव भी आपको दिखा दे। और मेरा एकदम क्लियर कट अभी ये व्यू रहेगा इस स्टॉक में कि 1400 के नीचे और 1000 के अंदर अगर स्टॉक मिल जाता है, फेयर से भी फेयर प्राइस आपको मिल रहा है, क्योंकि 2000 के आसपास का स्टॉक 1000 से लेके 1400 के बीच में मिलना मतलब एक बहुत ही बम्पर डिस्काउंट में आपको मिल रहा है। तो कोई भी अगर एक लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर है, आई थिंक स्टॉक पर भी चाहिए तो फोकस यहाँ से कर सकते हैं। टेक्निकली वीक है लेकिन पोटेंशियली लॉन्ग टर्म का ग्रोथ स्टोरी अभी भी काफी बढ़िया रनअप इस स्टॉक में रेडी कर सकता है। तो दोस्तों यही थे वो सारे के सारे शेयर जिनके बारे में इस वीडियो के माध्यम से डिस्कशन करना था। उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आया होगा तो वीडियो को लाइक करें, दूसरे शेयर करें। पहली बार चैनल पे आ चुके हो तो SUBSCRIBE भी कर देना और कोई भी स्टॉक में निवेश करने से पहले खुद की स्टडी रिसर्च जरूर करें, Financial Advisor की सलाह जरूर ले। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।